उठते हैं कि मतलब क्या ये ऐसा है कि कलयुग है तो ऐसा ही होगा कि अच्छी चीज़ों पे क्वेश्चन होगा? क्योंकि आप आप चार दोस्तों में ये बोल दो कि नहीं यार मैंने ना सिगरेट और दारू छोड़ दी है क्योंकि मैंने अब मंदिर जाने लगा हूँ। तो लोग कहते हैं अबे तू पागल हो गया, ये कोई उम्र है बाबा बनने की? या फिर आप अपने घर में ही कुछ ऐसी अच्छी प्रैक्टिस बता दो कि मैं नॉनवेज छोड़ रहा हूँ यार, क्यों क्यों इन चक्करों में पड़ रहा है, तेरी कोई उम्र है ये करने की, अपने काम धंधे पे ध्यान दो। तो मैम ऐसा क्यों है कि लोग हमेशा अच्छे डिसीजंस को या स्पिरिचुअलिटी को ही क्वेश्चन करते हैं? जैसे अभी राम मंदिर में हुआ तो अभी भी चल रहा है कि हॉस्पिटल बना देते या कुछ बना देते।
अरे बन रहा है।
हाँ वही तो, पर ऐसा क्यों है?
अरे बन रहा है, सब बन रहा है, चिल सब कुछ बन रहा है।
पर ऐसा क्यों है कि मतलब कि क्यों हमेशा ये क्वेश्चन होंगे? क्या ये मतलब ऐसे ही चलती रहेगी दुनिया?
देखिए, अच्छाई तो इतनी इजी होती तो फिर सभी अच्छे बन जाते। और प्लस जब आप अच्छे बनते हो ना, और अगर आपको उस वक्त लोग पीछे खींच रहे हैं तो एक बहुत बड़ा ये एग्ज़ाम्पल है कि आपको उन लोगों से दूर हो जाना चाहिए। क्योंकि वो आपको इसलिए नहीं पीछे खींच रहे हैं कि वो चाहते हैं कि आप ये, उनको ऐसा लग रहा है कि यार कोई एक अब हमारे सामने जो हमको रोज बताएगा कि हम गलत है, तो वो उनको अंदर से खाएगा कि ये जो कर रहा है ये अच्छा है, हम जो कर रहे हैं वो गलत है। अभी तक उनको बताने वाला कोई नहीं, क्योंकि पूरे ग्रुप में सभी वही कर रहे हैं। पर अब एक अचानक से ये जो अच्छे पाथ पे जा रहा है, रोजाना इनको बताएगा कि तुम गलत पाथ पे हो, वो किसी को पसंद नहीं है। तो इसीलिए वो आपको वापस पीछे खींचने की कोशिश करेंगे कि नहीं ये चीज़ गलत है। और दूसरा, आई थिंक हम बहुत स्टार्ट से ये चीज़ हमें सुनाई गई है कि बुढ़ापा पूजा पाठ का समय है, जो मुझे लगता है सबसे बड़ा रीज़न है आज का यूथ खराब होने का काम। क्योंकि आप भगवान को क्यों मनाते हैं, या आप स्क्रिप्चर्स, चलिए भगवान भी नहीं, मैं कहती हूँ आपको, मैं डिवोशन की ओर भी नहीं लेके जा रही, आप स्क्रिप्चर्स पढ़ रहे हो, स्क्रिप्चर्स पढ़ने का रीज़न क्या है, क्या है स्क्रिप्चर्स में,
स्क्रिप्चर्स में नॉलेज है,
किस चीज़ के लिए?
जो हमारे वैदिक स्क्रिप्चर्स है।
हाँ जी,
हाँ वो मतलब इट्स अ लाइफस्टाइल lifestyle
मतलब
और जीने
ही सिखाते हैं।
लाइफस्टाइल,
जीना कैसे है बेसिकली हाँ
हाँ जीना कैसे,
जीना कैसे, एग्जैक्टली exactly, जीना कैसे है, ये सीख कब रहे हो जब जीना बचा ही नहीं।
जीना कैसे है।
फैक्ट्स।
हाँ सही बात है।
एकदम एकदम लॉजिकल बात है, जिंदगी बची नहीं तब आप सीख रहे जिंदगी जीना कैसे है। तो ये इससे ज्यादा स्टूपिड हरकत और हो क्या सकती है। तो इसीलिए ये आपको बहुत पहले से इन चीज़ों में जोड़ दिया गया। अब इसका दूसरा रीज़न है क्योंकि सबको ऐसा लगता है भगवान से जुड़ना मतलब इस इंसान को आश्रम में रहना चाहिए, कुटिया में रहना चाहिए, जंगल में चला जाना चाहिए, पैसे छोड़ देने चाहिए, काम छोड़ देना चाहिए। कोई भी यूथ ये नहीं करेगा। आज आप तीन लोग बैठे हैं, मैं आपको बोलूँ कि आपको अगर भक्ति से जुड़ना है तो आप ये सब छोड़ दो, ये टेक्नोलॉजी छोड़ दो, पैसे छोड़ दो, ये शूज़ आपने पहने हैं सब इतने महंगे, ये सब छोड़ दो और उसके बाद भगवान से जुड़ो। आप जुड़ेंगे?
हम कहेंगे हम तो जुड़े हुए हैं।
हाँ।
नहीं
हम कहेंगे हम ये ये सब तो भगवान ही करवा रहे हैं जी।
नहीं, अगर आपका डिवोशन है नहीं अभी नहीं जुड़ेंगे आप।
हाँ नहीं नहीं, ऑफ कोर्स not.
लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको कुछ छोड़ने की जरूरत नहीं है, मैं सब कुछ के रहते रहते आपको बैलेंस्ड वे में भगवान से जोड़ दूंगी, तब ऑब्वियसली आप आ जाएंगे। तो स्टार्ट से यूथ को हर चीज से दूर रहने के लिए बोला गया है, ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते, इतना डरा दिया गया कि यूथ बोला ठीक है बुढ़ापे में आगे करेंगे, जब हमने सब कुछ कर लिया होगा तब जब हम रेडी होंगे सब छोड़ने के लिए, तब हम भगवान के पास आ जाएंगे। और यही चीज़ ने, क्योंकि देखिए स्टार्ट में स्पिरिचुअलिटी थी, चीज़ें सही थी, बीच में काम खराब हुआ और फिर जनरेशन बिगड़ी, अब बिगड़ गई तो वापस से हम इसी में आ रहे हैं, लाइन पे आ रहे हैं।
अब लाइन पे आ रहे हैं।
चीज़ें वही घूमती है। पहले बेल बॉटम्स चलते थे, फिर स्किनी जीन्स आई, अब वापस बेल बॉटम्स आ गए, वही चीज़ घूम फिर के आती है।
हाँ।
बीच वाले थोड़ा काम खराब कर देते हैं तो वापस चीज़ें ठीक करनी पड़ती है। तो यही चीज़ें हैं कि यूथ को समझना होगा कि आप बैलेंस्ड वे में सब कुछ करिए, बस add the divine connection with you, और आपको लगेगा मनी मैटर्स में, रिलेशनशिप में, करियर वाइज हर चीज़ इतनी स्मूथली चलेगी कि आपको भी फील होने लगेगा कि ये सब झूठी बातें थी कि भगवान से जुड़ने के लिए सब कुछ छोड़ना पड़ता है, और छोड़ना पड़ता तो भगवान अर्जुन से इतना प्यार नहीं करते।
मैम आजकल ना ये भी बहुत ज़्यादा चल रहा है कि अ, जैसे हम reels वगैरह पे देखते हैं कि भाई अपनी लाइफ का पर्पस जानो कि आप किस लिए पैदा हुए हो, क्यों हुए हो। तो ये इन सब में यूथ बहुत ज़्यादा घुस रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये जानना कि भाई मेरी लाइफ का पर्पस क्या है, क्योंकि अ, घर वाले कहते हैं भी अपना पढ़ो, करियर पे ध्यान दो, अपना परिवार आगे बढ़ाओ, उस पे फोकस तो रहता ही है जैसे लोगों का, लेकिन अलग वे से देखा जाए तो फिर अभी अभी हो गया कि भाई मेरा वो पर्पस क्या है लाइफ का, तो लोग ये ज़्यादा सोच रहे हैं।
और मैम लिटरली लोगों के प्रोफेशंस है कि आप हमारे पास आओ, हम आपको आपका लाइफ पर्पस बताएंगे।
तो इस बारे में सोचना चाहिए क्या? हाँ।
तो ऐसा
ये क्या मेरी तरफ घूम के आया?
और
<laughs> नहीं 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 मैम, हम बहुत सारे लोगों के साथ ऐसे पॉडकास्ट करते हैं जिनका लिटरली वो साइंसेज है, टैरो है, जिनके थ्रू वो बताते हैं कि आपका लाइफ पर्पस क्या है। इनफैक्ट इंस्टाग्राम पे एड्स चल रहे होते हैं कि अपना लाइफ पर्पस जानिए।
तो ये कितना ज़रूरी है बेसिकली अपना लाइफ पर्पस जानना ज़रूरी है भी या नहीं, कि भाई जैसे चल रहा है वैसे चलने दो।
और ऐसे कोई बता सकता है किसी दूसरे का कि तेरा ये लाइफ पर्पस है?
मैं पता नहीं।
मैम कह रही है क्या क्वेश्चन पूछा तुमने यार,
कह रहे मेरी मेरे मेरे पे क्यों मैं फिर मैंने
मेरे में क्यों आ रहा है यार?
नहीं नहीं, एस्ट्रोलॉजी में मैं बिलीव करती हूँ, पर मैं घुसी नहीं हूँ इतना अंदर।
हाँ।
तो मैं ऐसे बिलीव करती हूँ कि ये ऐसी चीज़ है जो सच है, बट बहुत नॉलेजेबल इंसान ये चीज़ बता सकता है। पर मैं कभी मैं गई नहीं कि आप मेरा भविष्य बताओ मुझे क्या होने वाला है, क्योंकि मेरे पापा ने डे वन से मुझे कहा कि जब आप इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा पड़ जाते हो, कहीं ना कहीं मेहनत से भटक जाते हो। तो आप होता है ना कि हाँ सक्सेस के लिए मैं ये पहन लूँ, तो मेरे पापा को ये डे वन से पसंद नहीं था, तो उन्होंने हमें कुछ कभी पहनाया नहीं। और कभी कोई आके बोले भी, जब आई थिंक मेरा करियर थोड़ा अच्छा जाने लगा था, तब होते ना आपके आसपास बोलते कि अच्छा स्टार्ट वेयरिंग दिस एंड होता होगा। मैं बिल्कुल इस चीज़ को नकारती नहीं हूँ, क्योंकि एक, एक आ, क्योंकि हमारा ही स्क्रिप्चर है, एस्ट्रोलॉजी हमारा ही स्क्रिप्चर है, पर हाँ उसका ज्ञान होना बहुत बड़ी बात है, हर किसी को नहीं होता।
हाँ बिल्कुल।
पर पापा वाज लाइक कि अगर तुम्हारा ध्यान उस पर चला गया तो तुमको ऐसा लगेगा वो पहनते ही कि हाँ इसकी वजह से सक्सेस आया। अच्छा ये करने के लिए मैं ये पहन लेती हूँ, वो करने के लिए मैं ऐसे कुछ कर लेती हूँ, तो तुम मेहनत नहीं करोगी। अभी तक तुम्हारा काम है कि सक्सेस के लिए मुझे मेहनत करनी है, ये पाने के लिए मुझे कर्म करना है, इससे पीछे मत हटो।
ये ह्यूमन नेचर ही है मैम कि अगर किसी ने कुछ कह दिया उससे वो बात बन गई तो फिर वहाँ पे जाएगा कि हाँ इसकी वजह से हुआ है मेरी मेहनत तो पता नहीं उससे हुआ है कि नहीं हुआ है।
हाँ। बिल्कुल, जैसे लकी शर्ट पहना था इसलिए आज पेपर अच्छा गया, नहीं तुमने पढ़ा था इसलिए पेपर अच्छा गया, नहीं पढ़ते तो वो शर्ट कुछ नहीं कर पाती। तो ये मुझे बचपन से सिखाया गया, तो मैं इसलिए पढ़ी नहीं इन चीज़ों पे कभी। पर पर्पस अगर आपको पता है तो बहुत, ये वही बात है, अगर आपको रास्ता पता है तो मंजिल इजीली मिल जाएगी, नहीं तो आपको थोड़ा भटकना पड़ेगा, पूछना पड़ेगा भैया कहाँ जाऊँ, भैया कहाँ जाऊँ। मुझे पता है मेरा रास्ता क्या है, तो मुझे मंजिल मिलने में दिक्कत नहीं होगी। ये वही वाली बात है, नहीं भी पता है तो कोई बात नहीं, वो तो मंजिल लिखी है, वहाँ पहुँच ही जाओगे, बस थोड़ा भटक के पहुँचोगे। जिसको पता है वो थोड़ा ईजीली पहुँचेगा। तो आई थिंक आपका पर्पस होना चाहिए, और वो पर्पस कुछ भी हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मुझे नहीं लगता मेरा पर्पस सिर्फ कथा करना है। मेरे लिए है कि मुझे भगवान अच्छे लगते हैं, मुझे भगवान की बातें अच्छी लगती है। अब किसी भी वे में मैं ये कर सकती हूँ। तो ये चाहे भजन है, चाहे कथा है, चाहे पॉडकास्ट है, ये मेरे लिए नई चीज़ है, मैंने ये बहुत रिसेंटली शुरू करी है। पर मेरे लिए यही था कि ये भी एक माध्यम है लोगों तक पहुंचने का, भगवान की बात बताने का, यूथ से कनेक्ट होने का, जो अगर सात दिन, क्योंकि उनके पास टाइम नहीं है, तो शायद ये एक घंटे में वो सुन ले। I will do everything जो इस पर्पस को कनेक्ट करता है। तो कोई एक चीज़ नहीं है मैं यही करूंगी और मुझे मिलेगा, मैं कुछ भी करूंगी। आप मुझे कोई भी फील्ड दो कि इस फील्ड में जाने से आपका काम बन जाएगा, आई विल डू दैट. तो ये एक पर्पस होता है। उद्देश्य क्या है, तरीके आपके बहुत हो सकते हैं, पता हो तो लाइफ ईजी होती है।
करेक्ट।
मैम जैसा आपने बताया आप छः साल की उम्र से भजन गा रहे हो, मैं जानना चाहता हूँ कथा का एलिमेंट कैसे आपकी लाइफ में आया, आपने उसके लिए पढ़ा कुछ, आपने याद करा वो कौन सी एज थी, और पहली कथा का एक्सपीरियंस जानना चाहूँगा मैं आपसे।
आ, तो मैं आई थिंक बारह तेरह साल की थी जब मैं, तो मैंने पहली कथा तीन दिन की करी थी। वो एक डिवोटी की कथा है, नरसी मेहता, गुजरात के हैं।
अच्छा अच्छा।
हाँ जी। तो और मायरा हमारे यहाँ एक इवेंट होता है शादी में, जो मामा परिवार भरते हैं, तो नरसी जी का बेटा नहीं था, और तो उनकी बेटी की बेटी की शादी है, तो उस हिसाब से मामा परिवार यानी उनके भाई को भरना चाहिए, पर कोई है नहीं। और वो भगवान के भक्त थे, उन्होंने कभी इन चीज़ों पे ध्यान नहीं दिया, हमेशा भगवान की भक्ति करते रहे। तो वो उन्होंने यही कहा कि वो आएगा भरने मायरा। तो उसकी पूरी कथा है और भगवान आते हैं और छप्पन करोड़ का मायरा भरते हैं।
अच्छा।
हाँ जी। तो ये पूरी एक स्टोरी है, उस पर मैंने पहली बार कथा करी थी। और इसकी स्टोरी ऐसी है कि मैं भजन गाती थी और आप बहुत छोटे हो, आपको तो कथा क्या होता है पता भी नहीं था उतना उस वक्त। तो मेरे दादाजी, मेरे पापा हमेशा से जिन्होंने इस कथा को बहुत प्रसिद्ध किया, स्वामी राम सुखदास जी, वो उनकी कथा कसेट में आती थी, वो सुनते थे और वो इतनी अच्छी कथा करते थे कि बहुत इमोशनल हो जाते थे पापा, बहुत रोते थे।
हम्म।
तो आपको तो वियर्ड लगता है एक छोटे बच्चे को कि मेरे घर में पापा क्यों दिन भर रोते रहते हैं, हर थोड़े दिन में कुछ चल रहा और ये रोने लग जाते हैं। तो मैंने उनको बोला आप क्या सुनते हो, मुझे भी सुनाओ, क्यों रोते रहते हो? तो उन्होंने मुझे सुनाया। टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे सिक्सटी सेवेंटी परसेंट समझ कुछ नहीं आया, पर जैसे इसलिए मैं कहती हूँ मेरी डेस्टिनी थी, पर मुझे बस ऐसे मैंने बोला कि मुझे करना है ये, जो भी ये करते हैं आपको अच्छा लग रहा है, मुझे भी ऐसे थोड़ा तो ठीक ठीक ही आप करते हैं। और वो करते तो बोल दिया, मुझे डेढ़ साल लगा उसको तैयार करने में।
अच्छा।
पर उसके और मेरे पापा को था क्योंकि उनके लिए वो बहुत एक उनके दिल से जुड़ी हुई चीज़ थी और उनका बच्चा ये करने की कोशिश कर रहा है तो उनके लिए और डबल कनेक्शन हो गया।
हम्म।
तो उन्होंने बोला मैं हूँ पीछे, फिर चलो मैं जैसे जैसे बोलूँगा। तो उन्होंने फिर किताबें लाई, मुझे पढ़ाया, मुझे सारी स्टोरीज़ बताई और वो कथा मैं मारवाड़ी में करती हूँ
अच्छा।
अच्छा।
क्योंकि मायरा मारवाड़ियों में ज़्यादा तामझाम से भरा जाता है, पूरे ढोल नगाड़ों के साथ आता है, ये एक रिचुअल बहुत बड़े रूप में मनाते हैं।
ओके। अच्छा।
तो मैं वो कथा मारवाड़ी में मैंने शुरुआत तो हिंदी में भी करते हैं, तो एक तो उसको भी मुझे इतनी फ्लुएंटली बोलने में बड़ा समय लगा कि एक आपको आता है क्योंकि मैं मारवाड़ी हूँ, पर इतना छोटा बच्चा इतनी फ्लुएंटली नहीं बोलता कि वो तीन दिन की कथा कर दे।
हम्म।
तो वो भी एक डेढ़ साल तक घर में सब मुझसे मारवाड़ी में ही बात करते थे ताकि मुझे इतने अच्छे से आ जाए।
अच्छा।
तो समय लगा करने में, पर मैंने की। और मैंने पहली कथा ही श्याम बाबा का एक मंदिर है कोलकाता में, बहुत पुराना, मैंने मंदिर के अंदर करी थी।
ओ।
अच्छा।
और वो दिन है और भगवान ने पीछे देखने नहीं दिया आज तक मुझे। तो मुझे लग रहा है मेरी शुरुआत ही बड़ी अच्छी हुई थी।
आज भी आप वही कथा करते हो?
मैं वो भी करती हूँ। अब मैंने सात दिन की भागवत भी शुरू कर दी, वो मैंने क्लास ट्वेल्व में करी, पर तब तक तो आप बहुत समझदार हो चुके हो, आप खुद पढ़ना शुरू कर चुके हो। तो वो तो मैंने सोच समझ के की कि हाँ भाई ये कथा मुझे करनी है। और मैंने सोचा था मैं ट्वेल्व के बाद करूँगी, एक बार बोर्ड्स कंप्लीट हो जाए, लेकिन जो भगवान चाहते हैं वो हो ही जाता है। तो कुछ रीजंस की वजह से मेरी पहली कथा आई थिंक अक्टूबर में हुई बुक, और बोर्ड्स आपके फेब के आसपास पढ़ते हैं, तो मैंने बोर्ड्स के पहले वो कथा करी थी।
अच्छा।
अच्छा।
बस।
तो वो याद करनी होती है आपको मतलब या आज भी पढ़नी होती है?
मैं तो याद कभी कुछ कर ही नहीं सकती, मुझे आदत ही नहीं याद करने की।
अच्छा।
मेरे स्कूल में भी मार्क्स हमेशा इसीलिए कम आए क्योंकि मेरे टीचर्स कहते थे आंसर तो सही लिखती हो पर अपनी मनमानी लिखती हो, जो वर्ड्स किताबों में लिखे वो क्यों नहीं यूज़ करती। <laughs> पर मैंने बोला मैं रट्टा नहीं मार सकती, तो मैं सिर्फ चीज़ें समझ सकती हूँ, फिर अपनी भाषा में लिखूंगी उसको।
हम्म।
तो वो भी मैंने ये किया, मैंने कथा पढ़ी, मैंने समझी, बोलती मैं अपनी भाषा में हूँ। तो वो बहुत ही सिंपल लैंग्वेज होती है।
अच्छा।
जो उस वक्त लोगों को बड़ी अटपटी लगी कि भाई ये क्या है, इतना सिंपल कौन बोलता है, कोई भी कर देगा। और आज वही आपका अप्रिसिएशन है कि अरे बड़ी सिंपल है, सबको समझ आ जाती है।
सब कुछ समझ आता है
तो वो मैं ये कहती हूँ, आप काम करते रहो, आपके क्रिटिसिज्म ही आपके अप्रिसिएशन बनेंगे।
और मैम कोई ऐसी कथा जो आपको याद हुई याद हो कि यहाँ पे मतलब कुछ अलग माहौल बन गया हो ज़्यादा मज़ा आ रहा हो कोई याद मतलब आपको अभी तक याद हो कि भाई आज तो कुछ अलग ही हो गया।
आई देखिए, अलग तो हर जगह, हर कथा अलग हो जाती है, क्योंकि लोगों के रिएक्शंस अलग होते हैं।
हम्म।
अब कुछ रिएक्शन कहीं पे बड़े अच्छे होते हैं और कहीं पे ऐसा लगता है कि यार आप लोगों को के रिएक्ट करो। <laughs> क्या हो गया तुम लोग को, इतनी अच्छी बात है, इतनी अच्छी कथा सुना रही हूँ।
हाँ।
पर तो वो अलग अलग रिएक्शंस अलग अलग जगह होते हैं। पर एक कथा है गोपी उद्धव संवाद भागवत में, और वो सिर्फ मैं नहीं बोल रही कि अच्छी चीज़ है, उसको श्रीमद् भागवत का हृदय कहते हैं।
अच्छा।
अच्छा।
कि वो सबसे सबसे सॉफ्ट, सबसे प्यारा, सबसे प्यार भरा टॉपिक है कि जिसमें भगवान के दोस्त है उद्धव जी, जो बहुत ज्ञानी थे पर वो प्यार को कुछ समझते नहीं थे। तो भगवान ने फिर उनको प्यार का स्कूल गोपियाँ उनके पास भेजा था और उनको समझा के कि तुम तो बड़े ज्ञानी हो, जाके उनको समझाओ क्या पागलों वाली हरकत है, ये क्या प्यार मोहब्बत में पागल हो रही है। तो जाके और वो भी बहुत एकदम कि अरे हाँ हाँ मैं तो बड़ा ज्ञानी हूँ, और बात उल्टी पड़ गई।
हम्म हम्म। अच्छा वो प्यार में हो गए उल्टा।
अब वो प्यार में वो वहाँ बोल नहीं पाई कुछ, एक शब्द, मतलब गोपियों ने ऐसी ऐसी बातें बताई उनको, ऐसी ऐसी चीजें, लेकिन वो पूरा प्यार है।
अच्छा।
और एक्चुअल प्यार क्या है, जिसको हम निस्वार्थ प्यार कहते हैं, वो कैसे कोई इंसान कर सकता है, वो गोपियों ने समझाया था। तो वो बहुत प्यारा टॉपिक है। और प्लस उसमें ये भी है कि भगवान छोड़ के चले गए हैं तो लोग रोते हैं, सबकी फीलिंग्स बाहर आते हैं, कोई बहुत सैड हो गया है, कोई बहुत खुश है कि उसको लग रहा है उसका प्यार भगवान से ऐसा है। तो वो टॉपिक एक अलग ही टॉपिक है और उसको सुनने बहुत लोग आते हैं।
हम थोड़ी इस टॉपिक पे थोड़ी बात कर ही लेते हैं अगर चल ही रही है कि एक्चुअल प्यार क्या है जो गोपियों ने समझाया था उनके हिसाब से आप भी उस पर बिलीव करते हैं या आपका अपना एक अलग टेक है?
नहीं।